अब हम क्या करेंगे, हमारी एप्लीकेशन में रिएक्ट नेविगेशन का इस्तेमाल करेंगे, जिसकी मदद से हम हमारी एप्लीकेशन में राउटिंग परफॉर्म कर सकते हैं। अगर आपने वेब में देखा होगा तो हम क्या करते हैं, वहां पर रिएक्ट राउटर डॉम का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन native में हमारे पास सेपरेट पैकेज है रिएक्ट नेविगेशन के नाम से। तो इसका आप ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन भी देख सकते हैं। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है react navigation dot O R G. Read docs पर क्लिक करिए, यहाँ से आपको सारा सेटअप मिल जाएगा कैसे आप रिएक्ट नेविगेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि इंस्टॉलेशन पर आप क्लिक करिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर रिएक्ट नेविगेशन स्लैश native का पैकेज इंस्टॉल करना है। अब आप चाहें तो यार्न का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर एनपीएम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे केस में देखिए मैं यहाँ पर एनपीएम से बताऊंगा क्योंकि 90% हमारे पास यूजर जो है नोड पैकेज मैनेजर का इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको यार्न से करना है तो सिंपली इस पर क्लिक करिए, कुछ इस तरीके से आपको इसकी कमांड मिलेंगी और इसका आप यूज कर सकते हैं। हम यहाँ पर एनपीएम वाला कॉपी कर लेंगे। उसके बाद में आपको जाना है विजुअल स्टूडियो कोड में और इंटीग्रेटेड टर्मिनल में हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए प्लस वाले साइन पर क्लिक करेंगे और क्लाइंट डायरेक्टरी के अंदर स्विच हो जाएंगे। सीडी क्लाइंट इतना लिख के आप क्या करें, यहाँ पर इंटर हो गए। तो यहाँ पर हम क्लाइंट डायरेक्टरी के अंदर स्विच हो गए। इसके बाद में आप इसको पेस्ट कर लीजिए, कंट्रोल वी, और इतना लिख के आपको एंटर प्रेस करना है। तो ये पैकेज आपके React Native की एप्लीकेशन में इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। छोटा सा पैकेज है, ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। अगर आपके केस में ये एरर शो करता है तो आप क्या करें, जो भी आपकी रनिंग एप्लीकेशन है ना, तो इसको आप क्या करें, टर्मिनेट कर ले। उसके बाद में फिर इंस्टॉल कर ले इस पैकेज को और फिर वापस से आप एप्लीकेशन को रन कर सकते हैं। बहुत रेयर केसेस में आपको एरर देखने मिलेगा, लेकिन अगर देता है तब आप ये मेथड भी फॉलो कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमारे केस में तो सक्सेसफुली ये इंस्टॉल हो गया। इसके साथ में एक और पैकेज आता है, मैं आपको बता देता हूँ। आप हेलो रिएक्ट नेविगेशन पर क्लिक करिए, उसके बाद में स्टैक का हमको यूज करना पड़ता है, तो इस कमांड को भी आप कॉपी करिए। कॉपी करने के बाद वापस आना है आपको वीएस कोड में और यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले शुरू उसको क्लियर कर देता हूँ, सी एल एस पेस्ट, और इस native स्टैक वाले पैकेज को भी आपको इंस्टॉल करना है। छोटा पैकेज है, ज़्यादा टाइम ये भी नहीं लेगा। देख सकते हैं आप, फटाक से ये डाउनलोड हो गया। अब इसको टर्मिनेट कर लेते हैं। एक इंस्टेंस में हमारी एप्लीकेशन रन है, देख सकते हैं आप। इसको नीचे कर देते हैं और ये रहा हमारा टर्मिनल और ये रही हमारी एप्लीकेशन। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऐप डॉट जे एस में जाएंगे और सबसे पहले कुछ चीज़ों को इंपोर्ट करेंगे, क्योंकि हमको यहाँ पर नेविगेशन मेन्यू भी देखना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर नेविगेशन के लिए जो भी फंक्शंस हमको लगते हैं उसको इंपोर्ट करेंगे। Import something from at the rate React navigation slash native, और इसमें से हमको चाहिए नेविगेशन कंटेनर। जैसे आप ब्राउजर राउटर यूज करते हैं तो सेम उसी तरीके से ये काम करेगा। और उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर और एक और फंक्शन हमको मिलता है, मैं पहले शुरू बता देता हूँ। यहाँ पे आप इसको इंपोर्ट करेंगे, import something from at the rate React navigation slash native stack, और इसमें हमको क्रिएट का फंक्शन मिलता है। सो आप यहाँ पे लिखेंगे create native stack navigator, suggestion show करेंगे, उस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर लॉगिन हमको बताने की जरूरत नहीं, डायरेक्टली हम क्या कर सकते हैं, इस एम्प्टी फ्रेगमेंट को भी कट कर सकते हैं। इसके बदले हम क्या करेंगे, कंटेनर का यूज करेंगे, नेविगेशन कंटेनर, ओपनिंग और क्लोजिंग टैग।
और इसके अंदर हम क्या करेंगे, और हाँ साथ ही में आपको क्या करना है, इस फंक्शन को भी जो है एक वेरिएबल के अंदर असाइन करना है, या फिर इसकी जो भी वैल्यूज है आप उसको डायरेक्टली डीस्ट्रक्चर भी कर सकते हैं। तो डीस्ट्रक्चर थोड़ा सा हार्ड हो जाता है, तो हम क्या करेंगे, इसको एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लेंगे कॉन्स्ट, और इसका नाम रखेंगे स्टैक। मोस्टली स्टैक के नाम से इसको क्रिएट करते हैं, इसीलिए हमने लिखा है स्टैक। और इसके अंदर हम क्या करेंगे, क्रिएट native स्टैक नेविगेटर की फंक्शनैलिटी को यहाँ पर कॉल करेंगे। जैसा हम हुक्स इस्तेमाल करते हैं ना रिएक्ट में, सेम उसी तरीके से हम क्या कर रहे हैं, इसकी सारी फंक्शनैलिटी को अब हमने इस स्टैक नाम के वेरिएबल के अंदर असाइन कर लिया और इसको हम अब यूज कर सकते हैं। कैसे यूज करेंगे, बहुत सिंपल है। इसके अंदर देखिए, जैसे आप लिखेंगे ना स्टैक और डॉट चेन करेंगे तो आपको तीन यहाँ पर मेथड मिलेंगे, ग्रुप, नेविगेटर और स्क्रीन। नेविगेटर हम यहाँ पर सबसे पहले यूज करेंगे, ये राउट्स की तरह काम करेगा, तो ये कंटेनर की तरह काम करता है राउटिंग में। उसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, मल्टीपल स्क्रीन यहाँ पर बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अगेन एक और स्टैक लेता हूँ, stack dot screen self closing tag. इसके अंदर आप स्क्रीन का नेम बता सकते हैं, नेम जैसे कि हम इसको कर देंगे रजिस्टर, और उसके बाद में फिर कंपोनेंट। कंपोनेंट के अंदर आपको बताना है कौन सा कंपोनेंट आपको डिस्प्ले कराना है। जैसे हमने यहाँ पर टॉप पे इंपोर्ट किया था ना, तो ये जो इंपोर्ट वाला नाम है वही आपको यहाँ पर ऐड करना है। तो हमारे केस में क्या है, रजिस्टर की स्क्रीन है, तो यहाँ पे हम रजिस्टर का कंपोनेंट शो कराएंगे, सेव। और इनिशियल टाइम पे भी आप बता सकते हैं कि कौन सा कंपोनेंट आपको चाहिए। जैसे कि अभी देखिए हमने यहाँ पर इसको सेव किया तो ऑटोमेटिकली इसने इनिशियल टाइम पर रजिस्टर को ले लिया। अभी अगर मैं यहाँ पर लॉगिन का स्टैक ऐड करता हूँ, जैसे कि stack dot screen self closing tag, इसमें नेम को हम यूज कर लेंगे नेम, और ये रहेगा लॉगिन। उसके बाद में कंपोनेंट, कंपोनेंट के अंदर हम लिखेंगे लॉगिन, जो कि हमने टॉप पे इंपोर्ट किया था ना, ये वाला सेम नाम हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं। सेव कर लेते हैं इसको। अब देखिए जब भी एप्लीकेशन रिलोड होंगी हमको तो यहाँ पर लॉगिन कंपोनेंट चाहिए, लेकिन अभी क्या बता रहा है, रजिस्टर शो कर रहा है। तो इसको हम कैसे फिक्स करेंगे, तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर स्टैक नेविगेटर के अंदर इनिशियल प्रॉप आपको मिलता है, यानी इनिशियल राउट नेम। इसके अंदर आप बता सकते हैं कि इनिशियल टाइम पे आपको कौन सा राउट चाहिए। हम यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। सो यहाँ पर जो नेम में आपने स्पेलिंग लिखी है ना, सेम स्पेलिंग आपको यहाँ पर लिखनी है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे लॉगिन, सेव कर लेते हैं इसको। जैसे आप सेव करेंगे ना तो यहाँ पर कुछ भी चेंजेस आपको रिफ्लेक्ट नहीं होंगे, क्योंकि आपको एप्लीकेशन को रीलोड या फिर रीस्टार्ट करना पड़ता है, तभी ये जो है इफेक्ट करता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर आर प्रेस कर लेंगे तो हमारी एप्लीकेशन रीलोड हो जाएंगी। और अब देखिए इनिशियल टाइम पे हमको लॉगिन स्क्रीन यहाँ पर मिल गई। लेकिन इसमें एक और प्रॉब्लम क्या है, जैसे यहाँ पर अगर आप नोटिस करेंगे टॉप पर, तो यहाँ पर हमको एक हेडर सेक्शन मिल रहा है लॉगिन के नाम से, जो कि हमको नहीं चाहिए। लॉगिन रजिस्टर में ऐसा पेज शो कराने की जरूरत नहीं, यानी ये जो भी टाइटल आ रहा है इसको हमको डिस्प्ले नहीं कराना है। तो हम क्या करेंगे, जैसे यहाँ पर देखिए हम लॉगिन कंपोनेंट इस्तेमाल कर रहे हैं ना, तो हम क्या करेंगे इस कंपोनेंट के बाद में, जैसे कि ये लॉगिन है ना, इसके बाद में मैं बताता हूँ, यहाँ पे हम लिखेंगे ऑप्शंस और ये रहेगा डबल करली ब्रेसेस और इसके अंदर आप मल्टीपल ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। क्या क्या चीज़ें हमको इसमें मिलती हैं तो आप इसका ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन देख सकते हैं, वहाँ पे सर्च करिए, ऑप्शन के अंदर आपको क्या क्या चीज़ें मिलती है। हम क्या करेंगे, यहाँ पर हेडर का यूज करने वाले और यहाँ पे आप लिखेंगे हेडर शोन, इसको कर देंगे हम फॉल्स। सेव कर लेते हैं इसको, तो देखिए हेडर पार्ट यहाँ से रिमूव हो गया। सेम इसी तरीके से आप क्या करें, इसको कॉपी करें। कॉपी करने के बाद आपको इसको रजिस्टर पे भी अप्लाई करना है ताकि रजिस्टर में भी हमको हेडर सेक्शन देखने ना मिले। सेव कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पर अब क्या होगा, रजिस्टर पेज पे हम जैसे जाएंगे ना तो हमको यहाँ पर कोई भी हेडर सेक्शन देखने नहीं मिलेगा। अब रजिस्टर पे कैसे जाएंगे, तो देखिए नीचे हमारे पास बटन है, तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्लिकेबल बना देंगे, यानी इस पर जैसे क्लिक हो तो रजिस्टर पेज शो होना चाहिए। कैसे करेंगे, बहुत सिंपल है, चलते हैं रजिस्टर पेज में। अब ये जो स्टैक है ना, देखिए इसके अंदर हमको बाय डिफॉल्ट नेविगेशन का सपोर्ट मिलता है। आपको नहीं पता, फिर भी अगर आपको नहीं समझ रहा है तो ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन जरूर देखें, यहाँ पर आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। देख सकते हैं हम लेफ्ट हैंड साइड पे सारे मेन्यूज है, आप एक एक करके जो है यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या चीजें आपको इसके अंदर देखने मिलती है। जैसे कि देखिए यहाँ पर navigating to a new screen, ये जो एग्जाम्पल है सेम हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं। हम क्या करेंगे, नेविगेशन का इस्तेमाल करेंगे और डायरेक्टली नेविगेशन को डिस्ट्रक्चर करेंगे। अब ये नेविगेशन कहाँ से आ गया, जैसे हम स्टैक यूज करेंगे तो बाय डिफॉल्ट देखिए यहाँ पर स्टैक के अंदर हमारे पास जो कंपोनेंट है उसके अंदर बाय डिफॉल्ट हमारे पास नेविगेशन का सपोर्ट मिल चुका है। अगर आपको अब नेविगेशन यहाँ पर देखना है तो डायरेक्टली आप क्या करेंगे, नेविगेशन को डिस्ट्रक्चर करेंगे। जैसे कि यहाँ पर लॉगिन पेज है ना, और साइड में एमुलेटर भी ओपन कर लेता हूँ। तो हम क्या करेंगे, लॉगिन वाले कंपोनेंट में डायरेक्टली जो है नेविगेशन को डिस्ट्रक्चर कर लेंगे। तो आप लिखेंगे नेविगेशन और इसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं, प्रोग्रामेटिकली जो है यहाँ पर नेविगेट कर सकते हैं एक पेज से दूसरे पेज में। कैसे, तो सिंपल है, नीचे आएंगे और यहाँ पर देखिए जो रेड टेक्स्ट है ना, इसके ऑन प्रेस पे हम क्या कर सकते हैं, एक इनलाइन फंक्शन बना सकते हैं। पहले शुरू इसको मल्टी लाइन कर देता हूँ मैं, और इसके ऑन प्रेस पे हम क्या करेंगे, एक इनलाइन एरो फंक्शन का इस्तेमाल करेंगे और इसमें हम क्या करेंगे, नेविगेशन का इस्तेमाल करेंगे, नेविगेशन, और इसके अंदर हमारे पास एक और फंक्शन हमको मिलता है नेविगेट का, और इसके अंदर आप क्या कर सकते हैं, उसका नाम लिख सकते हैं, कहाँ पे आपको इसको नेविगेट कराना है। तो हम क्या करेंगे, इसको रजिस्टर पे नेविगेट करा देंगे, सेव। अब जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा तो देखिए रजिस्टर पेज पे हम रिडायरेक्ट हो गए। अब इसके अंदर बहुत सी और भी प्रॉपर्टीज मिलती है, एनिमेशन कैसे आपको डिस्प्ले कराना है, तो वो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। फिलहाल तो हमारी फंक्शनैलिटी सही से काम कर रही है। अब सेम इसी तरीके से हमको क्या करना है, इस रजिस्टर वाले पेज में भी हमारे पास एक लॉगिन की लिंक है, इसको भी क्लिकेबल बनाना है। तो हम क्या करेंगे, इस फंक्शन को कॉपी कर लेंगे, कॉपी, और फिर रजिस्टर वाले में भी सेम टू सेम पेस्ट कर देंगे, मल्टी लाइन कर देते हैं पहले शुरू इसको भी, और इसके बाद में मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, पेस्ट। अभी हमको नेविगेशन को डिस्ट्रक्चर भी करना है, तो टॉप पे आप क्या करें, यहाँ पर इस फंक्शन के अंदर नेविगेशन को डिस्ट्रक्चर कर लें, सेव।
अब अगर मैं लॉगिन पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर तो फंक्शनैलिटी काम नहीं कर रही, चेक कर लेते हैं एक बार क्यों, क्योंकि हाँ यहाँ पर हमने नेविगेट के अंदर हमारे पास स्टिल रजिस्टर है तो इसको कर देंगे लॉगिन। और यहाँ पे जो आप नेम दे रहे हैं ना, मेक श्योर ये नेम और ऐप डॉट जे एस में आपने जो नेम दिया हुआ है ना, ये दोनों सेम होना चाहिए, तभी उस पेज पे या फिर स्क्रीन पे आपको रिडायरेक्ट करेगा। सेव कर लेते हैं इसको। अब यहाँ पर मैं लॉगिन पर क्लिक करता हूँ तो देखिए लॉगिन वाले पेज पे रिडायरेक्ट हो गया। रजिस्टर पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर रजिस्टर पे हमको रिडायरेक्ट कर लिया। और यहाँ पर चिपक कर भी आ रहा है ना, तो थोड़ा सा स्पेस में ऐड कर देता हूँ। स्पेस कैसे ऐड करेंगे, बहुत सिंपल है, रजिस्टर में ऐड कर लेते हैं पहले शुरू। ये जो टेक्स्ट आ रहा है ना, इसके बाद में हम एनबीएसपी का यूज कर सकते हैं, एनबीएसपी कुछ इस तरीके से, या फिर आप क्या कर सकते हैं, करली ब्रेसेस स्ट्रिंग, स्ट्रिंग के अंदर स्पेस ऐड कर देंगे, सेव, तो सेम चीज यहाँ पर काम करेगा। इसी को हम क्या करेंगे, कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद लॉगिन वाले में भी ऐड कर देंगे। सो यहाँ पे है लॉगिन, यहाँ पर प्लीज के बाद में ऐड कर देंगे, पेस्ट, सेव, और चेक कर लेते हैं रजिस्टर में। तो देखिए थोड़ा सा स्पेस हमको यहाँ पर भी देखने मिल रहा है। तो सक्सेसफुली हमने यहाँ पर नेविगेशन की फंक्शनैलिटी भी देख ली हमारी एप्लीकेशन में। नेक्स्ट हम क्या कर सकते हैं, बैकएंड सर्वर पर काम कर सकते हैं और बेसिक ऑथेंटिकेशन सर्वर हम क्रिएट करेंगे।